तो नमस्कार, चैनल RAJ KI BATEN में पुनः आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज हम जानेंगे विश्व आदिवासी दिवस के बारे में कि विश्व आदिवासी दिवस क्या है और विश्व आदिवासी दिवस कब मनाते हैं, इसके मनाने के पीछे क्या उद्देश्य है और इसको मनाने के पीछे जो उद्देश्य है उसको प्राप्त करने के लिए हमें कौन सी रणनीति अपनानी चाहिए और इससे आदिवासी समाज को कैसे लाभ होगा, इसकी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिए और यदि आप इस चैनल में नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियो जब भी आए आपको उसकी सूचना सबसे पहले मिले और वीडियो देख सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ये बता देना चाहूँगा कि विश्व समुदाय में आदिवासियों का प्रतिशत कितना है। तो आपको जानकारी देते हुए प्रसन्नता हो रही है कि विश्व समुदाय में आदिवासियों का जो प्रतिशत है लगभग छः से सात प्रतिशत है, जो कि लगभग चार दशमलव सात अरब लोगों के बराबर है। यह प्रतिशत विभिन्न स्रोतों और परिभाषाओं के आधार पर भिन्न-भिन्न हो सकता है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के अनुसार विश्व में लगभग तीन सौ सत्तर मिलियन आदिवासी लोग हैं, जो विश्व जनसंख्या का लगभग छः प्रतिशत है। यहाँ कुछ देशों की आदिवासी का प्रतिशत हम बता देते हैं। जैसे भारत में आठ दशमलव छः प्रतिशत, यानी जनसंख्या की बात करें तो दस दशमलव चार करोड़। चीन में बहुत कम है, जीरो दशमलव चार परसेंट। संयुक्त राज्य अमेरिका में वन पॉइंट फाइव परसेंट, ब्राज़ील में जीरो पॉइंट फोर परसेंट, रूस में वन पॉइंट थ्री परसेंट, कनाडा में फोर पॉइंट थ्री परसेंट और ऑस्ट्रेलिया में थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट, लगभग सात लाख के आदिवासी आबादी हैं। अब थोड़ी डाटा आपको बताना चाहूँगा भारत के सभी राज्यों में आदिवासियों का क्या-क्या प्रतिशत है। सभी राज्यों को तो नहीं बता सकता, लेकिन भारत के सभी राज्यों में आदिवासियों का प्रतिशत है। और आंध्र प्रदेश में छः दशमलव छः, अरुणाचल प्रदेश में अड़सठ पॉइंट आठ परसेंट, असम में बारह, बिहार में वन पॉइंट थ्री, छत्तीसगढ़ में थ्री पॉइंट वन, झारखंड में छब्बीस पॉइंट थ्री प्रतिशत। यानी यहाँ मैक्सिमम की यदि बात करें तो सभी राज्यों में कुछ ना कुछ आदिवासी हैं, बट मिजोरम एक ऐसा राज्य है जहाँ पर ninety four point four percent लोग आदिवासी हैं। नागालैंड में सेकंड नंबर पर है, eighty nine point one percent आदिवासी हैं। और छत्तीसगढ़ और झारखंड की बात करें तो छत्तीसगढ़ में thirty one point eight percent और झारखंड में twenty six point three percent आदिवासी जनसंख्या है। ये सभी आंकड़ा हमने दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के आधार पर जुटाया है, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस में अभी तक जनगणना नहीं हो पाया है, इसलिए ये आंकड़ा दो हज़ार ग्यारह के अनुसार है। अभी इनकी जनसंख्या में कमी या ज़्यादा हो सकती है। विश्व आदिवासी दिवस क्या है, विश्व आदिवासी दिवस को कब से मनाते हैं? दोस्तों, विश्व आदिवासी दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो प्रत्येक वर्ष 9 अगस्त को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य विश्व के आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा देना है। इसके मूल दो उद्देश्य हैं, उनके अधिकारों से अवगत कराना और संस्कृतियों को बढ़ावा देना। विश्व आदिवासी दिवस को उन्नीस सौ चौरानबे से मनाया जाता है, जब संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 9 अगस्त को आदिवासी लोगों के अधिकारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया था। अब हम चर्चा करेंगे विश्व आदिवासी दिवस क्यों मनाया जाता है। तो विश्व आदिवासी दिवस मनाने के पीछे कई कारण हैं, लेकिन यहाँ मैं पांच कारणों पर चर्चा करूँगा। पहला कारण है आदिवासी लोगों के अधिकारों की रक्षा करना। विश्व आदिवासी दिवस आदिवासी लोगों के अधिकारों की रक्षा के लिए मनाया जाता है, जिनमें उनकी भूमि, संस्कृति, भाषा और पारंपरिक ज्ञान शामिल है। दूसरा उद्देश्य है आदिवासी संस्कृतियों को संरक्षित करना। यह दिवस आदिवासी संस्कृतियों को संरक्षित करने और उनके महत्व को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। तीसरा उद्देश्य है आदिवासी लोगों के विकास और सशक्तिकरण। विश्व आदिवासी दिवस आदिवासी लोगों के विकास और सशक्तिकरण को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है, ताकि वे अपने अधिकारों का उपयोग कर सकें और अपने जीवन को बेहतर बना सकें। चौथा उद्देश्य है आदिवासी लोगों के बीच जागरूकता और शिक्षा का विकास हो। यह दिवस आदिवासी लोगों के बीच जागरूकता और शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है, ताकि वे अपने अधिकारों के बारे में अच्छी तरह जान सकें और अपने जीवन को इससे बेहतर बना सकें। क्योंकि education is the backbone of development, so यदि हम शिक्षा पर जागृति नहीं है तो हम अपने जीवन को बेहतर नहीं बना सकते। और पांचवा उद्देश्य है आदिवासी लोगों के साथ एकता और समानता। विश्व आदिवासी दिवस आदिवासी लोगों के साथ एकता और समानता को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है, ताकि वे समाज के अन्य लोगों के साथ समान अधिकारों और अवसरों का आनंद ले सकें। सामान्यतः ऐसा सोच है कि विश्व आदिवासी दिवस केवल आदिवासियों के लिए है, लेकिन बात ऐसी नहीं है। विश्व आदिवासी दिवस को कौन लोग मना सकते हैं, इसके बारे में मैं कुछ कहना चाहूँगा कि आदिवासी दिवस को हम लोग मना सकते हैं उनमें आदिवासी समुदाय, आदिवासी समुदाय के लोग जिनमें विभिन्न आदिवासी जातियों और समूहों के लोग शामिल हैं, विश्व आदिवासी दिवस को अपने अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा देने के लिए मना सकते हैं। सरकारी संगठन, सरकारी संगठन जैसे कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, आदिवासी मामलों के मंत्रालय विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए कार्यक्रमों का आयोजन कर सकते हैं, करते हैं। गैर सरकारी संगठन और गैर सरकारी संगठन जो आदिवासी लोगों के अधिकारों और विकास के लिए काम करते हैं, विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए कार्यक्रमों का आयोजन कर सकते हैं, करते हैं। शैक्षणिक संस्थान, शैक्षणिक स्थान जैसे विश्वविद्यालय और कॉलेज, स्कूल विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए कार्यक्रम का आयोजन कर सकते हैं। सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता को जो आदिवासी लोगों के अधिकारों और विकास के लिए काम करते हैं, निश्चित रूप से उन्हें भी इस कार्यक्रम का आयोजन करना चाहिए। स्थानीय समुदाय, स्थानीय समुदाय जो आदिवासी लोगों के साथ रहते हैं और काम करते हैं, विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए कार्यक्रमों का आयोजन वे भी कर सकते हैं। तो इन लोगों के अलावा कोई भी व्यक्ति या संगठन विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए कार्यक्रम का आयोजन कर सकता है, जो आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध है। इस प्रकार ये सोच कि सिर्फ ये आदिवासियों के लिए है, ऐसी बात नहीं है। इसको कोई भी समुदाय के लोग आदिवासियों के संस्कृति बढ़ोतरी और उनके अधिकारों के जानकारी के लिए अवश्य मना सकते हैं। अब हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि विश्व आदिवासी दिवस को प्रभावशाली ढंग से कैसे मनाएं, उसको प्रभावशाली ढंग से मनाने का क्या तरीका हो सकता है। इस संबंध में कहना चाहूँगा कि विश्व आदिवासी दिवस को प्रभावशाली ढंग से मनाने के लिए हमें कुछ विशेष कदम उठाने चाहिए, जिनमें से पहला हो सकता है कि आदिवासी संस्कृति को बढ़ावा दें। आदिवासी संस्कृति के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन करें। दूसरा हो सकता है कि आदिवासी अधिकारों पर चर्चा करें। आदिवासी अधिकारों पर चर्चा करने के लिए सेमिनार का आयोजन करें, कार्यशालाओं का आयोजन करें, पैनल चर्चा का आयोजन करें। तीसरा हो सकता है कि आदिवासी समुदाय के साथ जुड़ें। आदिवासी समुदाय के साथ जुड़ने के लिए सामुदायिक कार्यक्रमों का आयोजन करें। चौथा ये बात हो सकता है कि आदिवासी लोगों की कहानियाँ साझा करें। मतलब आदिवासी लोगों की कहानियाँ साझा करने के लिए सोशल मीडिया और अन्य माध्यमों का उपयोग किया जा सकता है। कार्यक्रम बहुत प्रभावशाली हो जाएगा।
पांचवा, हम ये कहना चाहेंगे कि आदिवासी कला और हस्तशिल्प को बढ़ावा दें। आदिवासी कला और हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए प्रदर्शनियों और बाजारों का आयोजन भी किया जा सकता है। छठे नंबर पर कहना चाहेंगे, आदिवासी लोगों के स्वास्थ्य और शिक्षा पर ध्यान दें। आदिवासी लोगों के स्वास्थ्य और शिक्षा पर ध्यान देने के लिए स्वास्थ्य और शिक्षा संबंधी कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जा सकता है। सातवें नंबर पर आदिवासी अधिकारों के लिए अभियान चलाना चाहिए। आदिवासी अधिकारों के लिए अभियान चलाने के लिए सामाजिक आंदोलनों और अभियानों में भाग लेना चाहिए। तो इन कदमों को उठाकर हम विश्व आदिवासी दिवस को प्रभावशाली ढंग से मना सकते हैं और आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा दे सकते हैं। आगे हम चर्चा करना चाहेंगे कि विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए सरकार का क्या सहयोग हो सकता है। इस संबंध में मैं कहना चाहूँगा कि विश्व आदिवासी दिवस को मनाने के लिए सरकार का कुछ विशेष सहयोग हो सकता है। आदिवासी अधिकारों की रक्षा, सरकार आदिवासी अधिकारों की रक्षा के लिए कानून और नीतियों को लागू कर सकती है। दूसरे नंबर पर आदिवासी विकास कार्यक्रम, सरकार आदिवासी विकास कार्यक्रमों को लागू कर सकती है, जैसे कि शिक्षा, स्वास्थ्य और आर्थिक विकास संबंधी विभिन्न कार्यक्रम। तीसरा नंबर पर आदिवासी संस्कृति को बढ़ावा, सरकार आदिवासी संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रमों और उत्सवों का आयोजन कर सकती है। चौथे नंबर पर आदिवासी समुदाय के साथ जुड़ना, सरकार आदिवासी समुदाय के साथ जुड़ने के लिए सामुदायिक कार्यक्रमों और बैठकों का भी आयोजन कर सकती है। पांचवें नंबर पर आदिवासी लोगों के लिए रोजगार, सरकार आदिवासी लोगों के लिए रोजगार के अवसर प्रदान कर सकती है, जैसे कि सरकारी नौकरियों और विकास परियोजनाओं में आरक्षण की सुविधा। छठवें नंबर पे आदिवासी शिक्षा, सरकार आदिवासी शिक्षा के लिए विशेष कार्यक्रमों और सुविधाओं को लागू कर सकती है, जैसे कि आदिवासी भाषाओं में शिक्षा और आदिवासी छात्रों के लिए छात्रवृत्ति। सातवें नंबर पर आदिवासी स्वास्थ्य, सरकार आदिवासी स्वास्थ्य के लिए विशेष कार्यक्रमों और सुविधाओं को लागू कर सकती है, जैसे कि आदिवासी क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार और आदिवासी लोगों के लिए स्वास्थ्य जांच शिविर। तो इन सहयोग के माध्यम से सरकार विश्व आदिवासी दिवस को मनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है और आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा दे सकती है।
अंत में मैं विश्व आदिवासी दिवस के बारे में कुछ अपना विचार भी देना चाहता हूँ कि विश्व आदिवासी दिवस एक महत्वपूर्ण अवसर है जो आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। यह दिवस हमें आदिवासी समुदायों के साथ एकता और समानता की भावना को बढ़ावा देने का एक अच्छा अवसर प्रदान करता है। आदिवासी लोगों के अधिकारों की रक्षा और उनके विकास के लिए काम करना हमारी सामूहिक जिम्मेदारी है। हमें आदिवासी संस्कृति को समझने और उसका सम्मान करने की आवश्यकता है और आदिवासी लोगों के साथ मिलकर उनके अधिकारों की रक्षा करने के लिए काम करना चाहिए। विश्व आदिवासी दिवस हमें आदिवासी लोगों के साथ जुड़ने और उनके अधिकारों के लिए आवाज़ उठाने का अवसर प्रदान करता है। हमें इस दिवस को मनाने के लिए सामुदायिक कार्यक्रमों और जागरूकता अभियानों का आयोजन करना चाहिए और आदिवासी लोगों के साथ मिलकर उनके अधिकारों की रक्षा के लिए काम करना चाहिए। कुल मिलाकर विश्व आदिवासी दिवस एक महत्वपूर्ण अवसर है जो हमें आदिवासी लोगों के अधिकारों और संस्कृतियों को बढ़ावा देने के लिए प्रेरित करता है। हमें इस अवसर को मनाने के लिए एक साथ मिलकर काम करना चाहिए और आदिवासी लोगों के साथ मिलकर उनके अधिकारों की रक्षा के लिए कार्य करना चाहिए। तो मैंने विश्व आदिवासी दिवस के संबंध में कुछ बताने का प्रयास किया। आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा और यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि इसी तरह के विशेष वीडियो इस चैनल में आए तो उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिले। मैं मिलता हूं बहुत जल्द और एक स्पेशल वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय आदिवासी समाज।